मैं मेरे dark circles हाइड करना चाहती हूँ और अगर मैं इस तरीके से जो अपना concealer है वो अप्लाई करूँ एंड इसको ब्लेंड करूँ ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से तो क्या मेरे dark circles हाइड हो जाएंगे? आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। एंड अभी मैं एक साइड तो ऐसा कर रही हूँ एंड दूसरी साइड मैं एक्चुअल में बताऊंगी कि मेरे dark circles हाइड होंगे या नहीं। इस तरीके से मैं करूँगी तो ये दो से तीन मिनट के बाद ग्रे दिखने लगेगा, क्योंकि मैंने सही टेक्निक यूज़ नहीं करी है। एंड दूसरी साइड पर मैं आपको एक्चुअली बताऊंगी कि dark circles हाइड होते कैसे हैं। तो आपको क्या करना है, इस पैलेट में दो डार्क शेड है आप देख सकते हो एंड एक ये पीच शेड है। तो आपको ये ऑरेंज उठाना है एंड इसको अप्लाई करना है अपने डार्क सर्कल पे। एंड आपको साथ में ये डार्कर शेड भी लेना है एंड इसको आपको और ज़्यादा इनर साइड पे अप्लाई करना है एंड आपको ऑरेंज एंड डार्क को मिक्स मिक्स करना है एंड इसको अपनी फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करना है। I repeat, आपको फिंगर की हेल्प से ब्लेंड करना है सबसे पहले एंड आपको सिर्फ इतनी जगह पर ही ब्लेंड करना है, पूरा आई कवर नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे डार्कनेस नहीं है। डार्कनेस कहाँ पे है? सिर्फ इनर साइड पे। एंड जो हमारा टॉप है उस पर भी डार्कनेस है तो हम इधर भी लगाएंगे जो हमारा concealer है वो। अब इस स्टेज पे जब आपने फिंगर की हेल्प से ब्लेंड कर लिया है, अब आपको हल्का सा इसको स्मूथ करना है ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से। बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना है, अदरवाइज़ जो आपका प्रोडक्ट है वो हट जाएगा। तो सिर्फ हल्का सा ब्लेंड करना है इस तरीके से। एंड ब्लेंड करने के बाद क्रीसेस नहीं होनी चाहिए। मेरा हेयर जो है वो टूट के आ गया है, हेयर आ गया था, it's okay. अभी आप देखो इस साइड और इस साइड में मेरा ये जो साइड है वो अभी ऑरेंज दिख रहा है। अब अगर मैं इसके ऊपर ये शेड लगा दूंगी तो मेरा जो ऑरेंज है वो हाइड नहीं होगा और वो और ज़्यादा दिखने लगेगा। तो मुझे एक ऐसा शेड लगाना है जो मेरे स्किन टोन से एकदम मैच करता है। तो मेरे स्किन टोन से क्या मैच करेगा? जो शेड मेरे स्किन के कलर के एकदम सेम होगा। तो उसके इस तरीके से डॉट्स बनाने हैं एंड आउटर पे भी लगाना है। इसको दो मिनट के लिए, दो मिनट नहीं, अराउंड फोर्टी फिफ्टी सेकेंड्स इसको सेटल होने देना है ताकि ये थोड़ा सा और थिक हो जाए। सूख जाएगा तो थोड़ा थिक हो जाएगा एंड ड्राई हो जाएगा। उसके बाद हम जब इसको ब्लेंड करेंगे तो ये हमारे जो ऑरेंज है उसको ज़्यादा अच्छे से कवर करेगा। तो अभी आपको वेट करना है एंड अभी आप देख सकते हो ऑरेंज मतलब ये डार्क सर्कल जो था मेरा वो ग्रे दिखने लग गया है एंड अभी थोड़ी देर बाद और ज़्यादा ग्रे दिखने लगेगा। अब मेरे को कुछ सेकंड्स हो चुके हैं इसको अप्लाई करके, तो अब मैं जो है इसको ब्लेंड करूँगी। और इसको जो मैं ब्लेंड कर रही हूँ वो आप देख सकते हो, हल्के हाथ से ब्लेंड करना है एंड इस तरीके से आपको इसको ब्लेंड करना है।
ब्लेंडिंग के लिए अच्छे से टाइम देना एंड उसको अच्छे से ब्लेंड करना है एंड हल्के हाथ से हाथ से ही ब्लेंड करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है। अभी आप देखो ये वाली साइड क्या दिख, ये कंसील्ड है एंड ये ग्रे है। अब अगर मैं चाहूँ तो मैं जो सेम शेड जिससे मैंने इस साइड पे कंसीलर लगाया था उससे मैं हाईलाइटिंग कर सकती हूँ। कैसे? आपको इस तरीके से दो डॉट्स लगाने हैं। आप चाहो तो ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करना और चाहो तो फिंगर यूज़ करना ब्लेंड करने के लिए। एंड इस तरीके से आपको हल्के हाथ से इसको ब्लेंड करना है। एंड तो अभी आपको ये साइड ग्रे दिख रही है एंड ये साइड मेरी जो है वो कंसील्ड है। मतलब कि अब जो मैं इसको दो तीन घंटे चाहे जितने भी घंटे लगा के रखूं, मेरा इस साइड का जो makeup है वो ग्रे नहीं होगा एंड ये साइड मेरी सिर्फ और सिर्फ पाँच से छः मिनट में ग्रे हो गई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करना एंड सब्सक्राइब करना एंड बाय।